Welcome guys, आपका फिर से स्वागत है एक नई क्लास के साथ, और जिसमें आज हम बात करेंगे एग्रीकल्चर के कुछ वन लाइनर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। ठीक है, यहाँ पर हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को नहीं ले पा रहे हैं क्योंकि उनमें टाइम बहुत लगता है और टाइम हमारे पास है नहीं। ठीक है, तो इसलिए याद रखिएगा वन लाइनर क्वेश्चंस को हम फोकस करेंगे। इसके साथ साथ याद रखिएगा इस पीडीएफ में थोड़ी सी क्वालिटी कम है, इसलिए याद रखिएगा वीडियो की क्वालिटी बेशक कम हो सकती है, लेकिन याद रखिएगा क्वेश्चंस की क्वालिटी आपको एक से बढ़कर एक मिलेगी। ओके, तो यहाँ पर याद रखिएगा क्वेश्चंस आपको करवाए जा रहे हैं, क्वेश्चंस पर आपको फोकस करना है। अगर आपको अच्छे से नहीं दिख रहा है तो एक बार आप क्वालिटी को ज़्यादा कर लेना, क्योंकि इस पीडीएफ में थोड़ा सा वैसे ही थोड़ा सा डार्क आ रहा है। ठीक है, मतलब स्पष्ट रूप से आपको दिख जाएगा, वैसे कोई दिक्कत नहीं आ रही है, लेकिन कुछ स्टूडेंट है जिनको दिक्कत आ सकती है, तो वो ये करेंगे, सबसे पहले क्वालिटी को बढ़ा लीजिए। ठीक है, और मैं जैसे बोलता हूँ मेरे साथ रिपीट करते रहिए, या फिर आप क्वेश्चंस को मेरे साथ रिवीजन करते रहिए ताकि आपको क्वेश्चंस भी याद हो जाए। ठीक है, तो बिना कोई टाइम वेस्ट के क्लास को स्टार्ट करेंगे। इससे पहले जो भी यहाँ पर नई स्टूडेंट है वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले, ताकि आने वाले जितने भी यहाँ पर क्लासेज है आपको और जितने भी यहाँ पर आपको क्वेश्चंस करवाए जाते हैं वो सारे आपको नोट के साथ साथ मिलते रहे। ठीक है, तो चलिए क्लास को स्टार्ट करेंगे। इसके साथ साथ याद रखिएगा कल से आपके मॉडल पेपर है वो भी स्टार्ट हम कर देंगे। ओके, तो टाइम आप सेट कर लीजिएगा, सुबह का टाइम दस बज के पंद्रह मिनट, शाम का टाइम आपका वही रहेगा नौ बजे। तो आपका कल से मॉडल पेपर स्टार्ट करेंगे, तो जितने भी स्टूडेंट हैं उनको शेयर कर देना, क्लासेस शेयर ज़्यादा से ज़्यादा किया करो ताकि मॉडल पेपर का ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट यहाँ पर यूज़ कर पाए। ठीक है, चलिए आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन याद रखिएगा, जिसमें आपको पूछा गया है कि भारत में कितने प्रतिशत आबादी कृषि पर निर्भर है, मतलब एग्रीकल्चर है, जिनका काम क्या है याद रखिए खेती बाड़ी करना है, उनकी आजीविका चल रही है केवल कृषि से, फार्मिंग से, तो वह है याद रखिएगा 65 से 70 परसेंट। ऐसे कितने लोग हैं जिनका जो याद रखिएगा रोज़गार है वो खेती है, वो होते हैं 60 से 70 परसेंट लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात करेंगे, इस क्वेश्चन को आप छोड़ दीजिए, नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात करेंगे। ठीक है, एग्जाम की दृष्टि से यहाँ पर बात करेंगे, बाकी सारे क्वेश्चंस को हम स्किप करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। बस यहाँ पर क्वेश्चन याद रखिएगा कि भारत में जो कृषि का इतिहास, एक बुक है, एक पुस्तक है जिसका नाम है भारत में कृषि का इतिहास, और ये क्वेश्चन आपको पूछा जा चुका है कि भारत में कृषि का इतिहास जो पुस्तक है इसके लेखक कौन है, याद रखिए डॉक्टर एम एस रंधावा है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात करेंगे फिफ्स। आप याद रखिए फिफ्स जानते हो फिफ्स क्या है? पूसा है ना, पूसा की याद रखिए फुल फॉर्म क्या होती है, फिफ्स ऑफ यूएसए। ओके, तो उसी के बारे में यहाँ पर जिक्र किया गया है कि जो फिफ्स की याद रखिएगा जो स्थापना बिहार में की गई थी, सबसे पहले याद रखिएगा जब भी पूसा का नाम आता है तो फिफ्स ऑफ यूएसए की जो सर्वप्रथम जो स्थापना की गई थी ये की गई थी नाइनटीन मतलब 1904 में गंडक नदी के किनारे दरभंगा बिहार में की गई थी। फिफ्स ऑफ यूएसए की स्थापना दरभंगा बिहार गंडक नदी के किनारे बिहार में की गई थी। ठीक है, कब की गई थी? 1904 में की गई थी। उसके बाद में क्या होता है याद रखिएगा, जैसे जैसे मान लीजिए सन बढ़ती गई तो क्या होता है 1934 में क्या हो जाता है, भूकंप आ जाता है।
जिसके कारण क्या है, ये जो फिफ्स की जो बिल्डिंग है इसी क्षतिग्रस्त हो जाती है, जिसके कारण याद रखिए 1936 में फिफ्स ऑफ यूएसए को कहाँ पर, मतलब पूसा को नई दिल्ली में ट्रांसफ़र करना पड़ता है। कब करना पड़ता है? 1936 में करना पड़ता है। एक बार दोबारा से रिवीजन कर लीजिए कि पूसा है, इसकी स्थापना सबसे पहले दरभंगा बिहार गंडक नदी के किनारे 1904 में की गई थी। इसके बाद में क्या होता है, 1934 में, 1934 में यहाँ पर क्या होता है, भूकंप आ जाता है, जिसके कारण क्या होता है, इसकी बिल्डिंग है वो क्षतिग्रस्त हो जाती है, जिसके कारण 1936 में इस बिल्डिंग को नई दिल्ली में स्थानांतरित किया करना पड़ता है या फिर किया जाता है, ठीक है, जो कि प्रेजेंट में भी नई दिल्ली में ही स्थित है। इसके अलावा याद रखिए 1936 के बाद में आपको 1948 याद रखना है कि इसे डीम्ड यूनिवर्सिटी कब घोषित किया गया था, 1948 में घोषित किया गया था। यहीं पर इनके प्रथम क्या बने थे, निदेशक या फिर महानिदेशक थे, जो कि बीपी पाल है, उनको बनाया गया था। ठीक है, इतनी सन याद रखिएगा, इनसे क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है। और याद रखिए आप पूसा से जितनी भी जो वेराइटीज़ निकलती है उनके आगे आपको पूसा देखने को मिलता है। आपको याद होगा जितनी भी जो वेराइटीज़ है उनके आगे अगर अर्का लगा होता है तो वो मुख्यतः याद रखिए इक्रिसेट जो कि हैदराबाद में है वहाँ से निकाली होती है। ठीक है, ऐसे आप आसानी से पता लगा सकते हो। लेकिन याद रखिएगा जो ललित वेराइटी है अमरूद की, ये क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है, ये लखनऊ से निकाली गई है। C I C I S H Central Institute of Sub Tropical Horticulture जो कि लखनऊ में है, वहाँ से याद रखिए ललित वेराइटी को निकाला गया था। क्वेश्चन यहाँ पर याद रखिए एक से बढ़कर एक है, तो बस आपको क्लास पर थोड़ा सा फोकस करना है, बिना काम के फालतू के कमेंट करना मत। मैं आपको यहाँ पर लाइव देख नहीं पा रहा हूँ, तो इसका फ़ायदा आप बिल्कुल भी ना उठाए। ठीक है, पढ़ने आए हो आराम से पढ़िए, फिर जाकर अपनी किताब पढ़िए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आता है जलवायु। तो याद रखिए जलवायु मतलब क्लाइमेट। अब इसे आप कैसे याद रखोगे, क्लाइमेट किस भाषा का शब्द है, एग्जाम में पूछा गया है क्वेश्चन, याद रखिएगा। तो क्लाइमेट को आप क्लाइमेटोलॉजी याद रख सकते हो, आसानी से याद रख सकते हो। क्लाइमेट को क्लाइमेटोलॉजी आप याद रखिएगा। क्लाइमेटोलॉजी, अब लॉजी तो आप सभी को पता है कि लॉजी अगर किसी वर्ड के पीछे जुड़ा है, जैसे कि बायोलॉजी, जूलॉजी, ठीक है, तो ये सभी क्या होते हैं याद रखिएगा, ये होते हैं ग्रीक भाषा के शब्द। लॉजी जुड़ा है ग्रीक भाषा के शब्द, कल्चर जुड़ा है जैसे एग्रीकल्चर, ओलेरीकल्चर, पीसीकल्चर, ठीक है, कोई सी भी ले सकते हो। कल्चर जुड़ गया तो लेटिन भाषा का शब्द है। सोइल किस भाषा का शब्द है याद रखिएगा, सोइल भी याद रखिएगा लेटिन भाषा का ही शब्द होता है। लेकिन अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पर याद रखिएगा, जैसे कि मान लीजिए क्या ग्रीक, ग्रीक की हमने बात कर ली है, फ्रेंच, ठीक है, जो ट्रक गार्डनिंग होती है ना, एक हॉर्टिकल्चर में यूज़ करते हैं हम, जब मान लीजिए हमें कोई छोटी प्लांट पर, मतलब छोटी जगह है हमारे पास, वहाँ पर हमें क्या करना है, फल या सब्जी को उगाना है, ठीक है। वैसे सामान्यतः सब्जियाँ उगाते हैं कि इनको हम, हमारा जो पर्पज़ होता है उनको उगाने का, वो होता है हमारा अर्निंग, मतलब आमदनी के लिए। कुछ करते हैं हमारे जो लोकल मार्केट होते हैं उनके लिए, और कुछ हम करते हैं वो दूरस्थ, मतलब दूर वाले क्षेत्रों के लिए।
तो याद रखिएगा वहाँ एक ट्रक गार्डनिंग यूज़ की जाती है, एक होती है ट्रक गार्डनिंग, एक होती है मार्केट गार्डनिंग, एक होती है किचन गार्डनिंग। ठीक है, तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं ट्रक गार्डनिंग। तो ट्रक गार्डनिंग का याद रखिएगा ये जो ट्रक शब्द है ना, ये याद रखिएगा फ्रेंच भाषा से लिया गया है। कहाँ से लिया गया है? फ्रेंच भाषा से लिया गया है। याद रखना, ये क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात करूंगा जिसमें आपको पूछा गया है, याद रखिएगा डब्ल्यू एम ओ वर्ल्ड मतलब वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन जो संगठन है ये कहाँ पर याद रखिएगा जिनेवा, और जिनेवा स्थित है स्विट्जरलैंड में। कहाँ पर स्थित है? स्विट्जरलैंड में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात करेंगे। अब यहाँ पर याद रखिएगा क्वेश्चन को समझो पहले। यहाँ पर पूछ रहा है कि मध्यवर्ती प्रदीप्तिकालिता जो पौधा होता है इसको कितने अवधि मतलब प्रकाश की कितने घंटे की आवश्यकता होती है। ठीक है, तो अब यहाँ पर याद रखिएगा क्वेश्चन को हम पहले सोल्व कर लेते हैं कि आपको नॉर्मल तरीके से पूछा जाएगा। जैसे कि मान लीजिए एक शॉर्ट डे प्लांट होते हैं, एक होते हैं मीडियम वाले, एक होते हैं लॉन्ग डे प्लांट। तो लॉन्ग में मुख्यतः याद रखिए जितनी भी आपकी जो अगर आप बात करेंगे हम एग्रोनॉमी, तो जितनी भी जो रबी की फसलें हैं वो सारी होती है याद रखिए लॉन्ग में। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे मैं बात करूँ तो गेहूँ आप ले सकते हो, जौ आप ले सकते हो, जई आप ले सकते हो, ये सारे क्या होते हैं लॉन्ग डे प्लांट होते हैं, दीर्घ दिवस पौधे होते हैं। लेकिन अगर मैं बात करता हूँ शॉर्ट डे प्लांट, तो आप यहाँ पर ले सकते हो याद रखिए खरीफ फसल। जैसे कि एग्जाम्पल की बात करूँ तो आप धान ले सकते हो, ठीक है, वो शॉर्ट डे प्लांट होते हैं। लेकिन अगर मैं बात करता हूँ मीडियम, तो मीडियम में याद रखिएगा आपको वैसे तो नॉर्मल तरीके से एक ही फसल याद रखनी है, गन्ना। गन्ना होता है याद रखिए ये मीडियम वाला है, मतलब याद रखिएगा जो शॉर्ट है इसे तो 10 से 12 घंटे प्रकाश की आवश्यकता होगी। लॉन्ग डे है, लॉन्ग डे को क्या है 14 घंटे से अधिक प्रकाश की आवश्यकता होगी। लेकिन जो इंटरमीडिएट है ना, इसे याद रखिएगा 12 से 14 घंटे की मध्य प्रकाश की आवश्यकता होगी। और इंटरमीडिएट मतलब मध्यवर्ती प्रकाश दीप्तिकालिता पौधा कौन सा होता है हमारा, गन्ना होता है। याद रख पाओगे? ठीक है, I think आप समझ गए और सारे डाउट आपके यहाँ पर क्लियर हो चुके होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बात करूंगा अब जिसमें आपको पूछा गया है कि बाजरे की कम अवधि और शीघ्र पकने वाली वैरायटी कौन सी है, तो नॉर्मल तरीके से याद रखिएगा H H B sixty seven. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे जिसमें आपको पूछा गया है कि अधिकतम तापमापी पर कितने सेल्सियस पैमाने पर मात्रक अंकित रहते हैं। अब यहाँ पर पूछा गया है, याद रखिएगा जो पैमाना होता है उस पर जो इकाई होती है वो कितनी होती है, तो माइनस थर्टी फाइव से फिफ्टी फाइव डिग्री सेंटीग्रेड लिखी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे जिसमें आपको पूछा गया है कि वायुमंडलीय दाब की प्रचलित इकाई क्या है। ठीक है, वैसे याद रखिएगा वायुमंडलीय दाब है इसे बार में भी मापा जाता है और मिली बार में भी इसे मापा जाता है। बार और मिली बार ये दोनों ही इसकी इकाई है। ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करूंगा जिसमें आपको पूछा गया है मृदा आयतन का कितना प्रतिशत भाग ठोस पदार्थ से घिरा रहता है, लगभग फिफ्टी परसेंट।
कॉमन क्वेश्चन है, सभी को आता है, समझाने की कोई ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, जिसमें आपको पूछा गया है मृत्तिका के कणों का व्यास कितना होता है। मृत्तिका यहाँ पर है क्ले। अब क्ले से याद रखिएगा, सारे डाउट आपके क्लियर हो जाने चाहिए। क्ले सबसे याद रखिएगा महीन इसी के कण होते हैं। कितने होते हैं? Zero point zero zero two M M से भी कम होते हैं। काफ़ी ज़्यादा बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, रट लेना भाई इस क्वेश्चन को, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। सबसे ज़्यादा जो जल धारण क्षमता होती है वो भी याद रखिए इसी सोइल की होती है। किसकी होती है? चिकनी मृदा इसे बोलते हैं, याद रखिएगा हिंदी में बोलते हैं इसे चिकनी, या फिर आपको यहाँ पर याद रखिएगा मृत्तिका भी देखने को मिल जाता है। मृत्तिका या चिकनी जो मृदा होती है इसकी जल धारण क्षमता होती है ये सबसे ज़्यादा होती है। इसके कण होते हैं सबसे बारीक होते हैं, zero point zero zero two M M से भी कम होते हैं। ठीक है, ये दो क्वेश्चंस इससे पूछे आते हैं। और याद रखिए ये जो क्ले पार्टिकल्स है या फिर जो क्ले सोइल है ये मुख्यतः किसके लिए हम यूज़ कर सकते हैं, बता सकते हो? चलिए आपको आता है तो बता दीजिए कि क्ले अगर आपके पास मान लीजिए सोइल है, कोई क्षेत्र है जहाँ पर क्ले सोइल है, तो वहाँ पर हम किस फसल को ले सकते हैं? अगर आपको आता है तो आप बता सकते हो, अदरवाइज़ कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ठीक है, ऐसे मत करना, लास्ट टाइम है, अब टेंशन आपको बिल्कुल नहीं लेनी है। आपको जो पता है उतना तो याद रखना ही, बस जो पढ़ा है उसको रिवीजन करते चलना, नए के चक्कर में अब मत पढ़ना। ठीक है, बस एक बार आप नज़र घुमा सकते हो ताकि आपका रिवीजन हो जाए। क्लासें आप ले रहे हो, यहाँ पर कुछ आपको याद हो रहा है इसीलिए आप ले रहे हो। ऐसे मत करना कि यार लिखने लग जाओ या फिर आप ऐसे ही करने लग जाओ, बस पूरे दिन ही लिख रहे हो। मान लीजिए आप लिखना चाहते हो तो ठीक है, 10 से 15 मिनट लिख लीजिए, क्लास चल रही है, लिख लीजिए जो क्वेश्चन अच्छा लग रहा है, लेकिन उसके बाद में पढ़िए, क्योंकि पढ़ना अब ज़रूरी है, लिखना ज़रूरी नहीं है। ठीक है, क्वेश्चन कैसे याद होते हैं वो तरीका आप अपनाइए, ये नहीं कि बस टाइम पास हो रहा है यार लिखने में क्या दिक्कत है, तो ऐसा मत करना, पछताओगे नहीं तो। ठीक है, ज़्यादा तो मैं बोलूँगा नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, जिसमें आपको पूछा गया है कि पौधे का कितना प्रतिशत भाग जल से निर्मित होता है। तो चाहे याद रखिएगा ह्यूमन बॉडी आप ले लीजिए या फिर ये जो पौधे होते हैं ना इनकी बॉडी ले लीजिए, मनुष्य की बॉडी या फिर आप ले लीजिए पौधों की बॉडी, सभी में भाई पानी की ना सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है, और वो भी लगभग 70 से 95% के समथिंग। आप मान सकते हो पानी कितना ज़रूरी होता है एक जीवन यापन करने के लिए। मनुष्य है भाई दिन में कितनी बार पानी पीते हैं, बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है, क्योंकि हमारा जो ये ह्यूमन बॉडी है ना ये सबसे ज़्यादा जो कंटेंट होता है वो पानी ही होता है, वाटर ही होता है। इसके विपरीत अगर हम बात करते हैं हमारी फसलों की ओर, तो फसलों की ओर जैसे ही चलेंगे तो आप याद रखिएगा जो कुकुरबिट्स है, जैसे कि तरबूज हुआ, खरबूज हुआ, तो तरबूज में सबसे ज़्यादा होता है 95% के समथिंग पानी होता है। वैसे आपको डाटा मिल जाता है 90 से 95% इसमें पानी ही होता है। जो तरबूज खाते हो ना, वाटरमेलन खाते हो, वो 90 से 95% तो उसमें केवल वाटर ही होता है। समझ सकते हो कितना रोल होता है एक वाटर का, जल का, जिसे हम कहते हैं एच टू। ठीक है, सिंबल तो पता है ना।
लेकिन अब यहाँ पर याद रखिएगा लेंटिक जल किसे कहते हैं। जल की बात कर रहे हैं तो जल से संबंधित एक और क्वेश्चन याद रखना कि लेंटिक जल किसे कहते हैं, बता सकते हो? तो लेंटिक जल का मतलब होता है याद रखिए स्थिर। नॉर्मल तरीके से याद रखना कि लेंटिक जल स्थिर जल को बोला जाता है। किसे बोला जाता है? स्थिर जल को बोला जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे जिसमें आपको पूछा गया है कि पौधों के लिए महत्वपूर्ण जल मतलब वह जल कौन सा है या फिर वह जल किस श्रेणी में रखा गया है जो कि पौधों को प्राप्त होता है। पौधों को जो जल प्राप्त होता है वो कौन सा जल होता है? वो होता है याद रखिए केशिकीय जल। कौन सा होता है? केशीय जल या फिर केशिकीय जल होता है जो कि पौधों को प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे जिसमें आपको पूछा गया है कि खड़ी फसल की मृदा में सी ओ टू की मात्रा प्रति मृदा की अपेक्षा लगभग कितनी होती है? तो लगभग दस गुना होती है। जैसे कि मैं बात करूँ नॉर्मल तरीके से तो यहाँ पर आप देख सकते हो याद रखिए वायुमंडल में जो होती है क्या सी ओ टू, ये होती है zero point zero three percent. लेकिन यही अगर मैं बात करूँ मृदा में सी ओ टू, तो मृदा में सी ओ टू भाई कितनी होती है? ज़ीरो पॉइंट तीन परसेंट होती है। मतलब वायुमंडल में सी ओ टू कम होती है लेकिन मृदा में सी ओ टू ज़्यादा होती है, और वो भी दस से बीस गुना प्रति है, दस से बीस गुना अधिक होती है। ठीक है, याद रखना कैसे भी क्वेश्चन पूछ लिया आपको सभी तरीके से करना है। अब टेंशन कुछ नहीं लेनी है, जो याद है अच्छी बात है, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर क्लास किस लिए है? क्लास इसीलिए तो है किताब के, ताकि आपका रिवीजन भी होता रहे और कुछ क्वेश्चंस यहाँ पर आप नई नई क्लासेस में नया नया कंटेंट भी आप सीख के जाए। ठीक है, और याद रखिएगा ऐसा नहीं है कि अपन जो यहाँ पर कंटेंट दे रहे हैं उसका लेवल कुछ हो रहा है, ऐसा तो नहीं हो सकता। अपना जो लेवल है ना भाई वो एग्ज़ाम की तरफ से ही है, मतलब एग्ज़ाम की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, ज़्यादा डीपली हमें पढ़ना नहीं है क्योंकि हमें लेवल लेकर चलना है। ऐसे नहीं करना कि भाई क्वेश्चन हम पढ़ रहे हैं डबल ए ओ के या फिर ए ओ के पी एच डी लेवल के, तो क्या फ़ायदा, आपके एग्ज़ाम में ही नहीं आएंगे तो उन क्वेश्चनों का क्या फ़ायदा। ऐसे एग्रीकल्चर का कोई लिमिट नहीं है, ठीक है, ऐसे एग्रीकल्चर की कोई लिमिट नहीं है, लेकिन बस आपको करना है केवल एग्रीकल्चर सुपरवाइज़र की तैयारी कर रहे हो तो उसी पर कंटेंट पर फोकस कीजिए जो उसमें आ सकता है। ठीक है, अदरवाइज़ ज़्यादा ज्ञान अपन को लेना नहीं है और ना ही आप ज़्यादा लेना। ठीक है, और अदर सब्जेक्ट हैं उन पर भी फोकस करना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं कि पौधे की वृद्धि के लिए आवश्यक पोषक तत्व है तो वो होता है सत्रहवां। सत्रहवां पोषक तत्व होता है कौन सा होता है? निकिल होता है, सभी को विदित होगा, सभी को पता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात करूंगा जिसमें आपको पूछा गया है कि पौधे के लिए आवश्यक तत्वों को पुनः परिष्कृत, मतलब आवश्यक तत्व जो दोबारा से दिए गए थे, दोबारा से उनकी खोज की गई थी, वो कब की गई थी? 1954 में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करूंगा जिसमें आपको पूछा गया है कि मृदा में गतिशील पोषक तत्व कौन सा होता है, तो याद रखिएगा मृदा में जो सर्वाधिक गतिशील होता है वो होता है नाइट्रोजन। सबसे ज़्यादा गतिशील होता है वो होता है नाइट्रोजन, ठीक है। और स्थिर अवस्था में कौन सा होता है? फास्फोरस और जिंक होता है। पी जन याद रखिएगा, पी जन, पी जन, पी जन, ठीक है। ये मृदा में स्थिर होता है। द्वितीयक पोषक तत्व याद रखिए, इनको गौण पोषक तत्व भी कहते हैं। कई बार क्वेश्चन पूछ लेता है कि गौण पोषक तत्व कौन से होते हैं, तो याद रखिए जो आप पढ़ते हो ना ये द्वितीयक पोषक तत्व कैल्शियम, मैग्नीशियम और सल्फर, इन्हीं को गौण पोषक तत्व बोला जाता है। क्या बोला जाता है? गौण पोषक तत्व बोला जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करूंगा जिसमें आपको पूछा गया है कोशिका की ऊर्जा मुद्रा कौन सा तत्व है, तो याद रखिए कोशिका की ऊर्जा मुद्रा जो तत्व है वो होता है फास्फोरस। कौन सा होता है? फास्फोरस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे जिसमें आपको पूछा गया है कि पौधे की पुरानी पत्तियों पर कौन से तत्व की कमी के लक्षण दिखाई देते हैं। तो अब यहाँ पर याद रखिएगा, स्पष्ट रूप से मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, पोषक तत्वों के जो सिम्टम दिखाई देते हैं ना पत्तियों पर, एक साथ मैं क्लियर करूँगा, बस इतना सा याद रख लेना, आपका क्वेश्चन है कहीं गलत नहीं होने वाला, ठीक है। दो मिनट ध्यान देना। तीन तरह की पत्तियाँ होती है, एक नई होती है, सबसे पहले क्या आती है? नई पत्तियाँ आती है, सबसे पहले नहीं आती भाई, सबसे ऊपर होती है ना वो नई पत्तियाँ होती है, ठीक है। सबसे जो पहले आती है वो तो पुरानी होती है, वो सबसे नीचे आ जाती है, क्योंकि आपने देखा होगा पौधा, पौधा होता है ना, पहले छोटा होता है फिर बड़ा होता है, मतलब अरे यार समझ ही लीजिए, ठीक है। हमारा पौधा है ये बढ़ के तैयार हो चुका है, बड़ा हो चुका है, पत्ती है भाई छोटा है तो यहाँ पर लगेगी, ठीक है, दो पत्तियाँ है। फिर ये थोड़ा सा बड़ा हुआ तो पत्तियाँ ऊपर आने लग गई है, ये सबसे ज़्यादा बड़ा हुआ तो ऊपर पत्तियाँ आ चुकी है, पौधा हमारा लगभग तैयार हो चुका है, ठीक है। नीचे है मर्दा है। अब आते हैं हमारे पोषक तत्वों की ओर। तो याद रखिएगा सबसे नीचे वाली जो पत्तियाँ है ना, ये पुरानी पत्तियाँ है, क्या है, नीचे की या फिर पुरानी पत्ती है। कैसे भी आपको एग्जाम पूछ लेगा कि नीचे वाली पत्तियाँ या फिर पुरानी पत्तियों पर सबसे पहले लक्षण किसके दिखाई देते हैं, तो आपको ध्यान रखना है, याद रखिए एन पी के और magnesium molybdenum, N P K magnesium molybdenum, बस इतना सा याद रखना। ये सारे आते हैं, ये पुरानी या नीचे वाली पत्तियों पर इनके लक्षण दिखाई देते हैं, ठीक है। ऊपर आपको ध्यान रखना है कि जो नई लीफ है ना, इन सभी को छोड़कर, इसके अलावा याद रखें एक आयरन होता है जिसका दोनों ही लिम्प, जो पत्तियाँ होती है, जो लीफ होती है, नई और ओल्ड, मतलब न्यू लीव्स और ओल्ड लीव्स दोनों पर दिखाई देते हैं आयरन के, ठीक है। जितने भी इनके अलावा बच गए ना वो सारे नई में आ जाएंगे, लेकिन याद रखना ये जो बीच वाला पोर्शन है ना, यहाँ पर दो पोषक तत्व होते हैं। कौन कौन से होते हैं सर जी ये भी बता दीजिए। तो यहाँ पर दो पोषक तत्व होते हैं और वो होते हैं कैल्शियम और बोरॉन। मतलब सबसे जो ऊपर वाला छोर होता है ना, जहाँ पर इसका एंड पॉइंट होता है, तो वहाँ पर होते हैं दो पोषक तत्व। कौन कौन से होते हैं? कैल्शियम और बोरॉन होते हैं। कौन कौन से होते हैं? कैल्शियम और बोरॉन होते हैं। तो अगर आपको पूछा जाता है एग्जामिनर, मतलब एग्जाम में एक क्वेश्चन अगर आपको पूछा जाता है कि सबसे पहले या फिर शीर्ष प्रभाविता जो होती है ये किन पोषक तत्वों से संबंधित है, तो आप बता सकते हो कैल्शियम और बोरोन होते हैं। क्यों? क्योंकि इस शीर्ष पर यही तो स्थित है। या फिर आपको अगर आपको ऐसे पूछ ले कि जो सबसे पहले मतलब जो शीर्ष कलिका है वहाँ पर लक्षण किस पोषक तत्व की कमी के दिखाई देते हैं, तब भी आप बता सकते हो कैल्शियम या बोरोन। दोनों में से आपको एक ऑप्शन देगा, ठीक है, दोनों को तो नहीं देगा। अगर दोनों दे देता है तो फिर वो थर्ड ऑप्शन यही देगा कि दोनों, तो फिर दोनों को सिलेक्ट कर देना। क्वेश्चन कैसे भी पूछ ले सब तरीके से, बस इतना सा याद रखना कि कैल्शियम बोरोन है ये शीर्ष पर अपना प्रभाव दिखाएंगे, सबसे नीचे की पत्तियों पर या फिर पुरानी पत्तियों पर जो दिखाई देते हैं वो दिखाई देते हैं लक्षण N P K, nitrogen, phosphorus, potassium, magnesium और मोलिब्डेनम के, ठीक है। और दोनों मतलब नई और पुरानी पत्तियों पर किसके दिखाई देते हैं, आयरन के दिखाई देते हैं। इसके अलावा जो भी आपका न्यूट्रिएंट है वो कोई सा भी हो, चाहे सूक्ष्म हो या फिर बड़ा हो छोटा हो, मतलब माइक्रो हो या फिर माइनर हो, सभी के लक्षण नई पत्तियों पर ही दिखाई देते हैं। कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ? अगर कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ है तो यार वीडियो को लाइक कर देना, ठीक है। जिससे क्या होता है कि मान लीजिए कोई नया स्टूडेंट है, हमारी क्लासेस ले रहा है, उसे ये पता नहीं है कि क्लासेस अच्छी है या फिर नहीं है। अगर आपको क्लासेस पसंद नहीं आती है तो कोई दिक्कत नहीं है, डिसलाइक आप कर सकते हो, डिसलाइक बटन आपके सामने है, लाइक बटन आपके सामने है, सब्सक्राइब बटन आपके सामने है, जो आपका मन करे वो कर दिया करो बस। अगर आपको कंटेंट अच्छा लगता है, क्वालिटी अच्छी लगती है, थोड़ा सा लगता है हमें कुछ नया सीखने को मिला, तो वीडियो को लाइक कर दिया करो, ताकि कोई नया स्टूडेंट है वो देख के समझ जाए और वो वीडियो को पूरा देखे, ताकि उसका भी इसमें कोई बेनिफिट हो सके, ठीक है। हमारा एजुकेशन चैनल है तो एजुकेशन याद रखिए सभी के बराबर होती है, मतलब आप चाहे जेट की तैयारी कर रहे हो, चाहे आईसीआर या BHU, या फिर आप एग्रीकल्चर सुपरवाइज़र, ठीक है। एग्रीकल्चर है, एग्रीकल्चर सेम रहता है, सेम क्वेश्चंस आपके आते हैं, चाहे आप कोई सी भी एग्ज़ाम के क्वेश्चन उठा के देख लेना, क्वेश्चन लगभग वहीं से रिपीट होते हैं, ठीक है। तो कोई दिक्कत नहीं है, सब तरीके से हम पेपर को सॉल्व कर देंगे, बस रेगुलर रहना, मॉडल पेपर हल करते रहना और रिपीट करते रहना, ओके। तो चलिए आज की क्लास को बस यहीं पर विराम देंगे। आई थिंक हमने बहुत सारे क्वेश्चंस यहाँ पर किए हैं और आपको भी यहाँ पर नए क्वेश्चंस देखने को मिले होंगे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के साथ, जब तक के लिए अच्छे से पढ़िए, अच्छे से रहिए, गुड नाइट।